प्रभू आपका धन्यवाद कि आप ने मुझे मीठे नेड़ी प्रभू के नाम की बत्माद हुए। मैं आज आपसे बात करना चाहता हुए। आप बहुत बार सूचते होंगे मनुष्य को किस में बनाया और किस वस्तू से बनाया और आज हम बात करेंगे इसी बात की उपर की परमिश्य ने मनुष्य को कैसे बनाया और किस वस्तू से बनाया। बाइबल परमेश्वर का वचन उपती पहला अध्यर उसकी 26 आएट में लिखा है मैं आपके बीच में इस आएट को पड़ूंगा और परमेश्वर का वचन कहता है फिर परमेश्वर ने कहा हम मनुश्य को अपने सवरूप के अनुसार अपने समानता में बनाएं और वे परमेश्वर ने उसे मचलियों के उपर परमेश्वर ने कहा हम मनुश्य को अपनी समानता और अपने सवरूप में बनाएं अपका स्वाल है कि परमेश्वर मनुश्य को किस ने बनाएं तो परमेश्वर बता रहे हैं कि मनुश्य को परमेश्वर ने खुद अपने हातों से रचा है अब स्वाल पुर्ता है कि किस वस्तू से रचा है अगर हम उत्पत की दूसरा जए उसकी साथवी आयत को पड़े तो वहाँ यू लिखा है तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को भूमी की मिट्टी से रचा और उसके नथनों में जीवन का स्वास फूंक दिया देखिए परमेश्वर ने सबसे पहले तो कहा कि आओ हम मनुष्य को अपने समानता और अपने सवरूप में बनाए आज मनुष्य कहीं बाहर सोचता है शायद आप भी सोचते हुए कि मनुष्य किस के जैसा दिखाई देता है मनुष्य किस व्यक्ति के तरीके का दिखता है तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ मनुष्य परमेश्वर के जैसा दिखता है और परमेश्वर के पास आपके जैसी दो आँखें है परमेश्वर के पास आपके जैसे दो हाथ है परमिशुर के पास आपके जैसा परतेक पार्ट है तभी तो परमिशुर ने मनुश्य को अपने जैसा बनाया है परमिशुर ने आपको और मुझे अपने जैसा बनाया और मैं आज बताना चाहता है यदि आप अपने जीवन में देखना चाहते हैं कि परमेशर कैसा है परमेशर हमारे जैसा है हमारे जैसा मिंस रूप में हमारे जैसा है और समानता हमारे पास उच्छ समानता परमेशर की है लेकिन सारी नहीं है क्योंकि परमेश्वर ने मनुष्य को अपने से थोड़ा सा कम बनाया है मैं आज आपको बताना चाहता हूँ परमेश्वर ने मनुष्य को मिट्टी से क्यों बनाया मिट्टी से इसलिए बनाया क्योंकि जो मिट्ट छरीर है उसको मिट्टी में मिल जाना था और यदि परमेश्वर मनुष्यों को किसी और वस्तू से बनाता तो मेरे ख्याल से वो प्रभु येश्यों के सवरूप में अपने आपको नहीं देख सकता है। मैं आज आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि आज आपका जो भी स्वान है कि परमेश्वर में मनुष्य को कैसे बनाया और किस वस्तू से बनाया। आज आपके इस सवाल का जवाब मुझे मालूम है पर्मेश्वर ने इस वक्त आपको दे दिया है। बहुत बार हमारे मन में बहुत से सवाल होते हैं। तो मैं सोच रहा था क्यों ना आपके सवालों का जवाब दिया जाए। मेरी बाध्यान से सुनी जाए। जब पर्मिश्वर ने हमें अपने समानता और सब गूंप में बना है , उसका कारण क्या है उसका कारण ये है कि पर्मिश्वर का जगते थे कि उन्होंने पूरी सृस्टी की रचना थी लें उस सृस्टी को चलाने वाला कोई व्यक्ती चाहिए था और वो व्यक्ति बन सकता था परमेश्वर के अपने हाटों से, वो व्यक्ति बन सकता था परमेश्वर की सोच और विचारों के मताबिद। परमेश्वर मनुष्य को अपनी महिमा के लिए बनाया है ताकि मनुष्य परमेश्वर के तारिश कर सके परमेश्वर के श्तीती कर सके आपको परमेश्वर ने अपने जैसा बनाया है। इसलिए आप और मैं क्यों ना आओ रोजाना के जीवन के अंदर रोज सुबा से लेकर शाम तक आओ हम परमेशर के जैसा ही सोबहाब प्रगट करें। परमेशर के जैसा ही नेचर प्रगट करें। देखिए यदि आप और मैं परमिश्र के हातों से जब बना दिये गए थी, यदि आप और मैं परमिश्र से बनाए गए हैं, तो क्यों ना हम परमिश्र के जैसा सक्रात्मक विचार रखें, क्यों ना हम परमिश्र के जैसे विचार प्रगट करें, क्यों ना हम परमिश्र के ही तरहां चलें फिरें उठें बैटें हमें परमेश्वर के स्वभभाब को प्रगट करना है हमें सोचना है ये परमेश्वर किस तरीके से सोचता है परमेश्वर मनुश्य के नुकसान को नहीं सोचते परमेशर हर नुकसान के अंदर उसके लिए भलाई को प्रगट करना चाहते है। इसलिए इस बात को आप अपने मद्धे नजर रखें कि परमेशर ने मनुश्य को अपने जैसा सिरफ इसलिए बनाया है ताकि मनुश्य परमेशर की तारिफ कर जाए है। फ्रेइज लॉर्ड परमेशर के नाम ही रख माठी जब आप और मैं परमेशर के जैसे वनाए गए गये हैं तो आज के समय में हमें परमेशर के जैसा जीवन भी जीना है कैसे पता लगेगा कि परमेश्वर कैसा जीवन जीते की, परमेश्वर शमा करने की सामर्थ हकते हैं, परमेश्वर दूसरों की भलाई करने की सामर्थ हकते हैं, परमेश्वर बुराई को भलाई से जीत लेते हैं, और परमेश्वर हमेशा मनुष्य को अपने जीवन से परसन क और परमेश्वर कभी किसी का भी बुरा नहीं चाहते कि मनुष्य नाश्य हो जाए। मिट्टी में मिल जाएगी परन्तु आत्मा जिसको परमेश्वर ने उत्पत्ती दूसरा आज़की साथनी आयत के मताबिक मनुश्य के जीवन में उसके नत्नों में स्वास्त फूपने के दौरा वह आत्मा मनुश्य को दिया वो आत्मा जब मिट्टी में मिल जाती है आत्मा स्वैम परमेश्वर के पास बहुत चाता है शान्ती के लिए परमेश्वर के नाम की महिमा हो आज आप जैसे की जान चुके हैं कि परमेश्वर ने मनुष्य को अपनी सब रूप अपनी शकल में और अपनी समानता यानि अपनी ताकत में बनाया है और मिट्टी से बनाया है Praise the Lord, God bless you, प्रग्वापका अशिश्टी जैम से की तो बहुत खूब सूरत है मेरे खुदा, मेरे मसी कर दो बनाया है कर दो बनाया है सच मुझे खुदावन खुदाया तु खूब सूरत है मेरे मसी इतना खूब सूरत परमिश्व है कि पिता परमिश्व जब हम आपकी तुलना कटते हैं मेरे पिता परमिश्व किसी वे बस्तूर के लेकिन पिता परमिश्व आपके सुन्दर जैसा पर्मिशह में कोई नहीं है आपकी खुबसूरती के सामने हर एक बस्तुर ठीकी है मेरे खुदावन खुदावन खुबसूरती है मसीतु खुबसूरती है मसीतु इसका लम रम से लिखु तेरे चहरे में है जो बात तेरे चहरे में है जो बात होटों से के मैं से कहुँ खुबसूरती है मसीतु खुबसूरती है मसीतु खुबसूरती है मसीतु जो तेरे चेहरे में बात है मेरे पाधिशु उस बात को हमां में होटों के द्वारा कैसे प्यान करें मेरे पाधिशु दिल तो डूपे फिर से डूपे तेरी महाबत में हो दिल तो डूपे फिर से डूपे तेरी महाबत में तेरा चेहरा जो ना देखू तेरा चेहरा जो ना देखू तो भला कैसे जीओ तेरे चेहरे में है जो बात होटों से कैसे कहूँ खुब सूरत है मसीतू से कहिसे डूपे ना देखू है तो डूपे प्कांणत्या यह ना चेहरे महाबत पाल कैसे जीओ आपको पसे तेको हम बायां सब्सक्राइब तर्सकी बाया नाप परेष ते तेरी महाबत को कर्सकी बाया नाप परेष ते तेरी महाबत को मैं तो माटी हूँ दो पल की मैं तो माटी हूँ दो पल की मैं करूं तो कैसे करूं तेरे चहरे में है जो बार होटों से कैसे करूं खुब सूरत है मसी के खुब सूरत है मसी के करूं तेरी माटी हूँ रहो पल की लिए आफ तेरी में करूं कितने खुदगर्द यहानो नाजर में प्यार ने कितने खुदगर्द यहानो नाजर में प्यार नहीं मर ही जाओं जो मैं तेरी एक नजर से दूर रहूं तेरे चहरे में है जो बार तेरे चहरे में है जो बार होटों से कैसे का हूँ खुब सूरत है मसी तुदगर्द तेरे चहरे में है जो बार होटों से कैसे का हूँ कुब सूरत है मसी को कर दो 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 कर झाल